नवास्कार दोस्तों ये विदेश में रहने वाले भारती का पाम है और इनकी रनिंग एज 63 एर्स है इनके कुछ सवाल है इनके सवाल लेने के पहले मैं थोड़ी सी जानकारी देदू क्योंकि ये एनालिसिस थोड़ा सा छोटा होगा इसकी लिमिटेशन है एक तो इनका प्लस पॉइंट ये है कि इनके हाथ में मुझे कहीं पर भी राउ रेखा है शो नहीं हो रही है अगर ये हो रही होती एक राउ रेखा थी ये राउ रेखा पर इसका समय निकल चुका है ये एज निकालने मैं लिये लगबग होगी तीस के आसपास की एज में इसको छोड़कर इनके पाम में ऐसी कोई राउ रेखा शो नहीं हो रही है तो ज़्यादा टेंस भी नहीं लिया मैंने क्योंकि जो भी उतार चड़ाव आये होंगे इनकी धन रेखा के हिसाब से ही आये होंगे यानि ऐसे लोग जो होते हो इनको दुख क्या होता पता ही नह रेखाने जब काटा होगा अगर यह रिलेशन लाइन होगी तो बात अलग है नहीं तो तो कोई भी जानकारी नहीं मिले होगी और यह राउ रेखा होगी तो दुख क्या होता है इस पिरियड में इन्होंने जाना होगा ठीक है फैनेशल उतार चड़ाव आये होंगे जीवन नहीं है कि इस हाथ मैं कोई एडवांटेज नहीं है बहुत सारे एडवांटेज भी है इस हाथ में और डिसएडवांटेज भी है पहला इन्होंने सवाल पूछा हेल्थ तो इनका बहुत अच्छा फोटोग्राफ मेरे पास है यह जो जीवन रेखा है उस पर कोई माइनस पॉइंट शो ही नहीं हो रहा है यह वर्तमान में 63 के आसपास है इस उम्र को हम यहां पर गिन लेते तो ऐसा कोई माइनस पॉइंट मेजर माइनस पॉइंट तो इस पर दिखी नहीं रहा अब टू एंड तक तो हेल्थ के बारे में तो यह निशिंद रहे कोई ज़्यादा टेंस लेने की आवशक्ता नहीं है मल्टी मिलियनेर इनका सवाल है नो डाउट दो तिन छोटी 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 फिश्टा इने है पर उसके कारण व्यक्ति मल्टी मिलियनेर बनता है अगर इनकी धन रेखा में डम होता पर इनकी धन रेखा में वो लेवल का डम कभी नहीं रहा तो मैं ये नहीं कह सकता कि ये मल्टी मिलियनर बन पाएंगे पर फिर भी संपन होंगे उसमें कोई दोर आये नहीं पर वो लेवल नहीं है नया काम आप कभी भी कर सकते हो एक जगह पर आपको घाटा जाने का चांसेस है वो मैं एज बता दूँगा उसको छोड़कर आपके हाथ में ऐसी कोई नेगटिव नहीं है और ना बहुत ज़्यादा ग्रोथ है पर फिर भी आम लोगों से ज़्यादा पैसा कमाऊगे पार्टनर्शिप कर सकते हो कोई ना नहीं खाली अकाउंट्स के बारे में ध्यान रखना बस लोटरी का हमें जानकारी होता नहीं है क्योंकि भारत में लोटरी सिस्टम आप भी जानते हो यहाँ पर इस तरह के कोई लोटरी लगे हुए व्यक्ति मिले तो हम जानकारी दे सकते या किसी के हाथ में यहाँ पर स्टार हो तो उसे कहा जाता है कि भई लोटरी ले ले अचानक धनलाप के योग बनते है राउचेत्र में पर उसको छोड़कर ऐसा कोई लोटरी का साइन हमें जानकारी नहीं होती यह प्रश्ण आप विडियस में ज्यादा लोटरी लगती है वहां के किसी पामिश को पूछोगे तो वह बहुत अच्छी तरह से आपको बताएगा क्योंकि उनको एक्स्पिरेंस रहता है पूस्ते नी जमीन जायदात मिलने के यहां पर चांसेस है अगर यहां पर इंक लगाई होती और यह स्क्वेर कंप्लिट आप अपने लेवल पर इंक लगा कर देख लेना यह लाइन अगर यहां जोइंट होती होगी यह तो जोइंट हो रही है और ऐसे यह स्क्वेर बनेग तो 100% आपको पुस्तेनी जमीन जायदात मिलेगी यह साइन दिख रही है केवल आप यहाँ पर इंक लगा कर एक बार अपने लेवल पर देख लेना यह लाइन इस तरह से जोइंट हो रही है कि नहीं अगर यह लाइन जोइंट हो रही होगी तो आपको 100% पुस्तेनी जमीन जायदात मिलने के योग है आपके जीवन में तो आपके लगबग सारे सवालों के जवाब देदी है मैं एक एक करके मेरे ग्यान के अनुसार और आपके हाथ की लिमीट के अनुसार जो जो दिखेगा वह मैं बताने की कोशिस करता हूं अब यह पाम मेरे हिजब से स्कवेरिश लगता है यानि व्यक्ति महंती होता है जब स्कवेरिश होता है अंगुठा फर्स फैलंच नुकिला है, तो कारे कोपृति जिद होती है सेकेंड फैलंच भी अच्छा है जहां लोजिक की जोरत वाँ लोजिक यूजिक की है, जहां चूप रहने की जोरत वाँ चूप रहे है और मानसल है, अपने हितों की रक्षा करने वाले लोग होते हैं इनसे बेटा बनकर चाहे इतना मांग लो, बाप बनकर दस रुपया भी ना ले पाओ इतने strong व्यक्तित्व के होते हैं उंगलिया छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या जादा रहती है और सबसे बड़ी खासियत इसकी सुर्य की उंगली इस हाथ की ये जब इतनी बड़ी हो तो ये बहुत आनंदित सभाओ के व्यक्ति होंगे बहुत ज़्यादा आनंदित सभाओ के व्यक्ति होंगे सुर्य की उंगली जब आपकी बड़ी होती है तो बहुत आपको खुश मिजाज रखती है कैसा भी समय जाता हो व्यक्ति आनंद में रहता है सेकेंड हिम्मती सभाव जेब में पचास अजार और पचास लाग की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते अब आपने पार्टनर्शिप का पूछा तो आपकी ये उंगली फर्स फैलाइन तक नहीं पहुच रही है और ना ही मनी ट्रैंगल है तो दो माइनस पॉइंट होती है मनी मैनेजमेंट और अकाउंट ये दोनों चीजों में आप कमज़र होंगे जनरली अकाउंट डोकुमेंटेशन ये सारी चीजों में ये उंगली का रोल रहता है तो ये छोटी होने के कारण ये सारी चीजों में आप माइनस पॉइंट रहोगे अब जो बुद्परवत अगर यहां से इतना उभार है तो व्यक्ति स्पष्ट वक्ता होता है ये भी एक खासियत होती है उनमें और नाम के प्रती ज्यादा जिग्यासा होती है छोटा भी कारे करे तो व्यक्ति को नाम मिलना चीज़े इस तरह की भावना रहती है यहां पर खड़ी लाइन है तो आपको बुड़ा पर में चिंता करने के आवशक्ता ही नहीं है आपके जीवन में जब तक जीओगे तब तक धन आता रहेगा और बिजनेस माइंडेड भी बनाती है सबसे अच्छी खासियत देखिए इतनी बड़ी यश वाली साइन है ऐसे लोगों को जीवन में यश भरपूर प्राप्त होता है लोग पुछ पुछ कर आते हैं व्यक्ति फलाना व्यक्ति कहा है यह इनके खासियत होती है जब यश शाइन होती है तो इनके साथ भी अब 63 तरीक है तो इस तरह का जीवन भर माहौल देखा होगा इनोंने अब इनकी जो फिश साइन है उस पर चलते है बहुत बड़ी बड़ी तो फिश साइने नहीं नजर आ रही है पर छोटी जरूर दिख रही है एक यहां पर है और बड़ी होगी तो भी इनके हाथ की लिमीटेशन है तो उसमें वह क्लियारिटी नहीं आ पा रही है एक यहां पर शो हो रही है और एक साइन यह स्क्वेर अगर यह कंप्लिट है 99.9 यह 100% कंप्लिट है तो ऐसे लोगों को इंटरनेशनल लेबल का काम होता है इंपॉर्ट एकस्वेर इसाऱ काम होता है यह स्कूर से फैला हुआ कामकद्ध का जिससे कहते हैं एक ट्रेंगल भी यह यहां पर यह भी आम लोगों से जादा वैक्ति को खुश रखता है और धनी बनाता है और जिसके हाथ में स्क्वेर होता है उनकी जो लाइश्टैल होती है वो अपने इंकम से ज्यादा अच्छी तरह रहते हैं यानि आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में तो बल्ले बल्ले है तो ये एक वस्तू रहते हैं और ये यर्शायन एक और फिस्साइन है इनके हाथ में जो बड़ी मुस्किल से बहुत मैनत के बाद दिखी है वो ये देखिए ये यहाँ पर ये दोनों फिस्साइने कोई बहुत बड़ी साइने नहीं है छोटी है हाँ कहीं गलती से कोई रह गई हो तो ये मल्टी मिलियनर का जो प्रश्ण है उसमें हमसे गलती हो सकती है पर दो जो छोटी साइन है और धन रिखा अगर दमदार होती तो मैं कह देता कि ये मल्टी मिलियनर बनते है पर इतनी छोटी साइनों में व्यक्ति मल्टी मिलियनर न अगर यह क्रॉस बनता होगा तो ऐसे लोगों को तीन माइनस पॉइंट होते हैं या तो पिता से मद्वेत या पिता से दूर रहना पड़ता है या पिता का साया छोटी उम्र में जाता है और बार-बार जीवन में थोड़े से आगे बढ़े न कोई न कोई टांग खिशने वाला मिलता है या हमें पिछे इस तरह के हाला पैदा होते हैं कि हमें पिछे आना पड़ता है इसका मैं उपए इनको दे दूँगा तो ये दो साइने हैं इनके हाथ में अब इसी फोटोग्राफ से हम इनका पूरा आकलन करने की कोशिश करते है यहाँ पर विद्या रेखा है व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में उन्नती भी करता है और लोग इनको पूछ-पूछ कर भी काम करते हैं शनी परवत अगर इसी तरह देखो इनके हाथ में थोड़ा सा फॉल्ट है अंगूठे के कारण तो हर जगा पे थोड़ा सा किंतु परंतु हो जाता है अगर इसी तरह थोड़ा सा बीच में दबा होगा तो यह ऐसे लोगो तो चल यह नहीं इंट्रेस पे कर रहा है तो व्यक्ति कमजोर है इसके दिए इंट्रेस करता है पर उसको जीवन भर इंट्रेस पे नहीं होक judgments को गतपनी भी सम्रुड हो जुपिटर माउंट अगर यह थोड़ा सा भी अंदर की तरफ आता है तो पारिवारिक समस्य होती है और नहीं आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं और जुपिटर माउंट पर कोई साइन होगी भी तो हमें देखने की कोसिस करते हैं क्योंकि अंगुठा जब इस तरफ से होता है तो जुपिटर माउंट कहां से उभार है पता नहीं चलता एक कंटीन्यू चलने वाली लाइन दिख रही है और होरिजन्टल लाइन दिख रही है तो यह ऐसे लोग कामेश्ट्री एस्ट्रोजी में ध्यान जाता है और मल्टिपल इंकम के सोर्स भी क्रियेट होते है अगर दो लाइन होतो और यह लाइन व्यक्ति को कंटीन्यू प्रोग्रेस देती है और खरब भी समय आए तो व्यक्ति टिका रहता है अंदूनी मंगल का पता नहीं चल रहा है किस तरह का है क्योंकि अंगुठा उपर की तरफ अप है बा अगर यह स्क्वेर सैन कंप्लीट होगी तो सच्चा ही पसंद इंसान होते है इनको जूट पसंद नहीं आता और जीवन रेखा से निकलने वाली साखा यह यात्रा भरपूर करवाती है और विदे सैटलमेंट भी करवा दी इसी लाइन ने और चंद्रपरवत अच्छा है त इस संबंद आता है रिफेंट सोच होती है और नए नए चीजे करने का शौक होता है शुक्र परवत पर भी कोई माइनस पॉइंट नहीं है काफी अच्छा शुक्र परवत है ऐसे लोग कपड़े अच्छे पहनते है अच्छी तरह रहते है इस तरह का फल होता है पर यह भी अंग उठा पूरा ओपन नहों होने के कारण एकजेट किस तरह का रहा है वो पता नहीं चल रहा अब इनकी हिर्दे रेखा यह दो उनों के बीच का पाठ और यह श्णी परवत से शुरू हो रही है शनी परवत से जब हिर्दे रेखा शुरू होती है तो व्यक्ति को तीन ह गुन होते हैं, सुबह आग खोलते ही कैसे पैसा कमाना, वो गुन धर्म होता है, सेकेंड होता है, कामुक भावना, और तीसरी चीज रहती है, कभी-कभी फिजिकल बनते हैं, यानि हाथ पर उठाते हैं, उसको छोड़ कर, कोई सभाव में, इनके कोई अंतर नहीं रहता, और यह जो लाइन है, यह थोड़ी सी डार्क है, तो जंजटे रहती होगी जीवन में, एक दम मुक्त होकर व्यक्ति जी नहीं पाता, जिनके हाड लाइन थोड़ी सी मोटी होती है, इतनी भी मोटी नहीं है, पर फिर भी मोटी है, माइन लाइन को देखे, तो पूरी जूपिट से स्टार्ट हो रही है, तो व्यक्ति महतोकांशी होता है, एंबिशियस होता है, और यहां तक यह काफी डार्क चली, यह अन्दा जित, एकदम एगजेट पिरियड तो नहीं बता पाऊंगा, पर लगबग फिप्टी तक बोज रहा होगा इनके, या फोटी फाय तक भी गि दबाऊ रहता है, तो हो नहो, फोटी फाय या फिफ्टी तक इनके जिवन में दबाऊ रहा होगा, और उसके बाद दीरे दीरे दबाऊ थोड़ा सा हलका हुआ होगा, और यह अब तू यहां तक जा रही है, काफी घ्यान बतोरने वाले लोग होते, फाल्तू समय बरबाद नहीं करते, कोई नहीं ग्यान लेते, और काफी बड़ी माइन लाइन है, तो अपने बुद्धी के बल पर अच्छा विकास करते हैं, अब जीवन रेखा पार एक लाइन यहां पर शो हो रही है, पर इसकी एज निकालने में अंगुठा ओपन नहीं हो रहा, तो एज निकाल नहीं है, नहीं तो यह राउ रेखा है, और यह अंदा जित, तीस के आसपास का समय होगा, दो तीन साल इधर उतर, इस पिरेट के आसपास की यह लाइन है, और उसके बाद एक दो आफशूट भी है, पर उसकी एज निकालने में, यानि यह चार-पास सालों के बाद, या त उसके पाथ-छे साल के बाद और एक आफशूट है, और ऐसे आफशूट मुझे कंटीन्यू दिखाई दे रहे हैं, पर इनकी एजिंग करने में तकलिफ आ रही है, तो यह आफशूट इनको बेनिफिट दिलायोंगे, और यह ऐसे लोग यात्रा जादा करते हैं, और जिव रहू रेखाई नहीं होती, उनको दुख क्या होता है, पता ही नहीं होता, यह भी एक खासियत होती है, ठीक है, धन रेखा के डिश्टरबंस से कोई उतार चड़ाव आते हैं, वो अलग बात होगी, पर रहू रेखा आपको एक्शूल में दुख क्या होता है, वो पता करता तो बहुत नसिब वाले लोग होते जिनकी राहू रेखाई नहीं होती अब इनकी धन रेखा को देखते हैं इस धन रेखा को देखे तो यहां से यह स्टार्ट हुई यहां तक कोई बहुत ज़्यादा सुन्दर तो नहीं कहूंगा पर फिर भी काफी अच्छी धन रेखा थी और यह पिरियड होगा लगबग 26 से लेकर 29 तक 29 के बाद थोड़ी सी फैल गई तो थोड़ी सी ग्रोथ कम होती है पर फिर भी यहां पर भी पैसा कमाया हों गई है उसके बाद यह घूम कर ऐसे गई है और यहां तक का जो पिरियड है वो काफी उतार चड़ावाला रहा होगा तो कि यहां पर धन रेखा मैं दमी नहीं था प्लस सीधी नहीं जा रही थी क्रॉस में जा रही है तो यह ज़्यादा ग्रोथ नहीं देती इस तरह की धन रेखा और यह लाइन अगर इन्वेस्मेंट कर रही होगी 99% इन्वेस्मेंट है 40 के आसपार या कोई ना कोई घाटा गया होगा इनको पर यह धन रेखा जरा भी अच्छी नहीं थी special 38 से लेकर up to 42-43 तक यह समय इनके लिए आर्थिक रूप से अच्छा नहीं गया होगा पर साइड में दूसरी और धन रेखा थी पर यह भी इतनी सुन्दर नहीं इनकी धन रेखा कभी भी सुन्दर रही नहीं हाँ इसको थोड़ा सा यहाँ पर यह धन रेखा को गिने तो यह लगबख 49 से लेकर 56 तक यह काफी अच्छी थी धन रेखा पर कही न कहीं थोड़ी सी मोटी तो खरी पर दबाव नहीं था इस पर इसके पहले यह काफी खर्ची ली कम ग्रोथ वाली थी अब वापस इसी धन रेखा पर आते यह अच्छी होने के बाद भी कोई सुन्दर एकदम सुन्दर धन रेखा नहीं थी और यह चली लगबख 56 तक यानि 56 तक चली और यहाँ से एक और धन रेखा निकली 53 या 54 से और यह भी कोई बहुत जारा ग्रोथ वाली नहीं है और यह चली लगबख यह लगबख 63 तक चलेगी उसके बाद हो सकता है यह बिजनेस यह स्टॉप कर दे बीच बीच में और धन रेखाए थी दो चार-चार सालों के लिए पच-पच सालों के लिए कोई वर्क मिला होगा इनको और यह जो धन रेखा है यह यहाँ से वापस बिगडनी चालूई यह 59 के आसपस से यह 58 के आसपस से बिगडनी चालूई अब तू यहाँ तक अच्छी नहीं है इस पार्ट तक और यह एज होगी लगबख 62 के आसपस तक यह इतनी अच्छी नहीं है और उसके बाद 2-3 साल अच्छी चलेगी और एक कट लगेगा तो यह कोई नो कोई खर्च करवाएगा क्रॉस में कट नहीं है तो ज़्यादा चिंता करने की जुरत नहीं है और यह आगे चल कर हो सकता है यह भी बिजनेस आप बंद कर दो और एक छोटा सा कोई और काम चालू करो ज़्यागे चल कर थोड़ा सा वेवसिट ग्रोथ देगा उसके बाद यहाँ पर भी एक धन्रे खा थी वो स्टार्ट हुई थी लगबख 59 के आसपास से और यह भी लगबख 64-63 तक में पूरी हो रही है उसके बाद एक और लाइन चालू हो रही है जो आपको थोड़ी सी काफी अच्छी में मानूंगा तो यह आपको ग्रोथ दे सकती है पर यहाँ पर भी एक कट लग रहा है और यह लगबख कट लगेगा आपको 73-74 के आसपास आपको यह कट लग सकता है यह थोड़ा बड़ा कट होगा जो आपको थोड़ा सा विचलित करेगा और यह सीधी चल रही है और यह एक और इंकम तो आती रहेगी ऐसा कोई मेजर इंकम का प्रॉबलम नहीं है पर दो-तिन कट आपको आगे चल कर लगने वाले है क्योंकि जो भी है कट आपके धन रेखा पर है इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं है और बहुत स्ट्रॉंग धन रेखा कभी नहीं है आपकी तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद